साथ वर्ष से अधिकुम्र के बुज़र्गों के लिए कोरोना वैक्सीन लगवाने का तीसरा चलनाज से शुरू हो गया है करनाल में भी अभियान कुल 9 केंद्रों पर चलाए गया खास बात ये रही कि इस अभियान में बुज़र्ग खुद आ गया कर वैक्सीन लगवा रही है और अभियान को सफल बनाने में अपना योगदान दे रही है उन्होंने उन सभी बातों को सिरे से खारिच कर दिया कि वैक्सीन को लगवाने से कोई साइड इफेक्ट है समाचार एक्स्प्रस के साथ बाचीत में बुज़र्गों ने बताया कि वैक्सीन लगवा कर वह पूरी तरहें से सुरक्षित हो गए है ना लगवाने पर उन्हें इस बिमारी से संक्रमित होने का खत्रा जरूर था लेकिन वैक्सीन के बाद अब वह सुरक्षित है 28 दिनों के बाद उन्हें अब दूसरी डोज लगेगी जसके लिए वह स्वेम आएंगे वह विभाग के किसी मेसज का इंतजार नहीं करेंगे वैक्सीनेशन से वो ही सुरक्षित है इसलिए सभी से अपील है कि इस अभियान में अपनी भागिदारी जरूर दे और इस कॉरोना वैक्सीनेशन अभियान को सफल बनाए दोस्तों मैं हूँ तरूम दान और आप इसमें देख रहे समचार एक्सप्रेस में आपको बता दू किसे मुझूदू करनाल की सेक्टर 13 सी डिस्पेंसरी में जहां पर को रोना से निपटने के लिए जो वैक्सीनेशन का कारेकरम ता उसका तीसरा चरणा शुरू हो गया है जिसमें साथ सास की अधिसे अधिक उमर की विक्तियों को टिका करन लगवाए जाएगा यहां पर मेरे साथ बड़े सारे लोग मजूद है जिनकी रिजिस्ट्रेशन भी हो चुकी है मैं आपको बता दूगी प्रोसेस पहले की तरह है पहले रिजिस्ट्रेशन होगी उसके बात करने के लिए मुझूद है नमस्कार मैं आपका सब्सक्राइब अपने घर से आये लगवाने के लिए हैं आपके पास कोई मैसेज आया है या आप अपने आप खुट एम अधिर मन्दीर में कोई आया था उन्हों ने का कि हाँ आपर लगवारें अब तो में तुमारे लगवाया रहा है वो कहते हैं बिल्कु ठीक है हम इसलिए हमें भी कोई डर नहीं है बस ठीक रहे वागवान करें यह थे यह थे मेरे साथ बात करने के लिए एक मैम थे जो वोलेंटर के रोप में यहां पर खुद सामने हैं इनके पस कोई मैसेज नहीं है बली कि मंदिर में सूचना मिली थी कि यहां पर वैक्सिन लगवाई जा रही है इसलिए यह खुद आया है यहां पर इनका यह भी कहना है कि यह इनके मन में कोई इजगे चाट नहीं क्योंकि यह वैक्सिन पूरे जार बिल्कुल सेफ है अभी फिलाले इनका नंबर आएगा मैं आपक करने का प्रयास करेंगे और यहां पर कुछ लोग और भी मुझूद हैं जो कि इस समय यहां पर इंतिजार कर रहे हैं वैक्सिनेशन के लिए सर आप कहा से आया है करनाल से सक्टर आट से सर आपको कहा से सूचना पराप्त हुई थी कि सेक्टर तेरा में आज जो है साड़ सा किसी क्योंकि किसी तरह की ऐसी हाखवाएं भी पहली थी किसको लगाने के बाद कि सामने आ रहे हैं हमने अखवार में पढ़ा भी था कहीं स्टेटर में इसका रेक्शन भी हुआ है और डेथ भी है तो हमारे दिमाब को उसका कोई असर नहीं है मैं इसी डिपार्टमेंट से रेटायर हूँ तो मुझे पता है वैक्सिनेशन के बारे में कितनी बूस्ट अप रोज होती है मूटी बढ़ती है देखी यह थे एक और सज्जन हमारे साथ जिनका यह भी कहना है कि वैक्सिन बिल्कुल तरह सेफ है इसको लगवाने को लेकर इनके मन में किसी भी तरह कि को हमार शर्मा जी मैं आपको बताओं कि इनसे बात करने का मैं आपने लगवा लिया वैक्सिन अब आपने अभी लगवाने हैं अभी देखिए यह और कई और मिलाया भी यहां पर मुझूद है जो इस समय वेट कर रही है कब उनका नंबर आएगा क्योंकि इनके पास अभी मै हम से और सोशल मीडिया के मादने हम से जैसे जैसे इनको जानकारी दी गई उस हिसाब से यह लोग आगे हैं और खुद अब इंजेक्शन लगवाने के लिए यहां पर मुझूद और इनको यह भी बता दिया गया है कि जो भी नर्स जो भी स्टाफ इनको वेक्सिन वेक्सिन से बात करने का पर अपने लगवा लिया वेक्सिन नहीं लगवाना है आप भी बेट कर रहे हैं अभी तीसरे चरन का अभ्यान स्टाट हो गया है वेक्सिनेशन को लेकर खुद मैंने आप लोगों से बात की कुछ लोग विलेंटर बनकर सामने रहे हैं जो बहुत ही अच्छ सबसे अच्छी बात है लोग विलेंटर बनकर सामने आ रहे हैं इसके बारे में आप उन लोगों को हम तो दिल से सल्यूट करते हैं आप क्या कहना चाहिए लेके एक हमारा जो कोविड के अगेंस्ट अभियान चला है उसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट माइल स्टोन आज हमने शुरू किया है कि 60 years and above और 45 to 59 years जो कुविड को और मौर्बिटी के लोग हैं उनको सभी को वेक्सिनेशन आज शुरू की गई है जो आप बता रहे हैं लोगों में उत्सा है अभी जैसे मैं यहां सेक्टर 13 की डिस्पेंसरी में हमारा जो को वेक्सिनेशन सेंटर है उस तो हम ऐसे लोगों को जो यह वलंटियर का काम कर रहे हैं उनको तहदिल से शुकरदार भी कर रहे हैं और वो ससाइटी की बहुत अड़ी सेवा कर रहे हैं क्योंकि यह 60 years above जो एक section है वो एक vulnerable section है जहां पर कोविड की mortality सबसे जादा इस age group में मानी गया है तो हम चाहेंगे कि जल्द से जल्द हम इस section को जो 60 years above है maximum vaccinate कर सकें और जैसा कि आज आज आपने सभी ने देखा भी है कि मानी प्रथान मंतरी जी ने आज vaccination खुद करवा के इसकी शुरूआत करी है और हर्याना में भी हमारे माननीय स्वास्ते मंतरी जी आज दुपहर को तीन वजे विदिवत इसकी शुरुआत करेंगे इनाउग्रेशन करेंगे तो लेकिन अभी हम क्योंकि वेक्सिनेशन सभी जगाव पर शुरू कर दी गई है उसी की विवस्ता देखने के लिए आज भी हम यहां पर आये थे सेक्टर 13 की dispensary में क्योंकि यहां पर senior citizen council का एक office भी है और बहुत से हम इसकी शुरू करनाल जिले की बात करें तो आज के इस चरन को लेकर आज के सभ्यान को लेकर कितने center बनाएगा आज जो first day है तो हम 9 centers हमने करे हैं जिसमें से तीन private sector में है और 6 जो है हमारे government sector में जहां पर यह सारी vaccination आज की जा रही है क्योंकि आज इसकी registration सुबा ही शुरू ह तो अभी प्री रिजिस्टर्ट केंडियट काफी कम है और नहा के बराबर लेकिन आज हमें जो आन दा स्पॉर्ट रिजिस्टर्शन है वो करके सभी को वैक्षिनेट किया जा रहा है जैसे अलग लग सेंटर्श में डिफरेंट डिफरेंट चल रही है जैसे यहां पर अलड़ी दस को हम वैक्षिनेट कर चुके हैं दस रिजिस्टर ऑन दा स्पॉर्ट होके और किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आ रही है अच्छा व्यवस्तर गरेंगे तिका सुरक्षित है बिल्कुल आप सबने आज देखा है महानिय प्रदानमंत्री जी ने आज वैक्सिनेशन ली है और और भी सबी जो हमारे हैल्थ वरकर्स हैं फ्रन्ट लाइन वरकर्स हैं और लगभग डेड़ करोड के आसपास वैक्सिन सारे कंट्री में की जा चुकी है और बहुत बिल्कुल सुरक्षित वैक्सिन है तो मैं यही कहना चाहूंगा कि अब एक बहुत बड़ी अपरचुन्टी है इस कोविड की बारी को खतम करने के लिए और स्पेशली सिक्स्टी प्लस एज जो ग्रूप जो वन्रेबल हैं उनको आज जो वैक्सिनेशन शुरू की गई है उसका जादा से जादा लाब उठाएं और जल से जल जैसे आपकी बारी आती है वैक्सिनेशन जरूर करवाएं और यह भी पताना चाहूंगा कि सबी स्वास्ते संस्ताएं जो सरकारी स्वास्ते संस्ताएं हैं इनमें यह वैक्सिन फ्री लगेगी और गौर्म जो प्राइवेट सेक्टर है उनमें इनका मैक्सिम रेट जो है टू फिफ्टी रुपीज रखा गया है यह थी मेरे सार्श सीविल सर्जन डॉक्टर योगे शर्मा जिनने बताया कि इस उमर के लोगों को के लिए यह वैक्सिन लगवाना अतिया निवार है और इसको लेने को लेकर इसको लगवाने को लेकर मन में जो ब्रांतियां आती वो इन्होंने समचर एक्सप्रेस के माध्य जो तोड़ी बोते इफेक्ट आते हैं वे इफएक्ट इसमें सामने आ जा आ सकते हैं किसी किसी को लेकिन यह है बिल्कुल पूरी तरह से से लोगों ने भी हम बताएगगा अब हम बात करेंगे बात करने का प्रयास करेंगे जो अब अब तक वैक्सीन जिनकी हो चूगी है स तो फिर हम आगे थे और रिजिस्टर आपका शुब नाम अब जिंदर सिंग अब जिंदर सिंग अब जिंदर सिंग एक और सजनवेर साथ बात करने के लिए मुझूद है सर आपने वैक्सिनिट हो गया वैक्सिन लगवाली कितनी देर हो गया आपका मुझे दस मिनट होई है अब इसके लिए आप जन उनक से क्या बिल्गों को यह वहम अपने मन से निकाल देना चाहिए किसी तरह का कोई भै मैसूस ना करें और सब जितने लोग हैं सभी को यह लग देवानी चाहिए कि एक और सज्जन मेरे साथ बहात है सर सर आपने भी वैक्सिनेटर होगे सर अब आप ऐसे लोगों जो क्या पील करना चाहेंगे जो इसा है कि मैं खुझ डिरता था वह बड़ा पेन होगा और वास्ता में कोई नहीं होगे जो लेगे श्यक्ति नहींगे कोई सिर्फ अख़बार में पढ़ा था कि यह सेंटर बना है और हम खुद चल करके आए हैं लेकिन इनका यह भी कहना है इनको दूसरे लोगों से भी अपील है कि वैक्षिन लगवाने को लेकर बिल्कुल भी गब्राय मत किसी को पच्छेस मिनट हो चुके हैं किसी को पंदरा मिनट हो चुके हैं किसी को दस मिनट हो चुके हैं इन मेंसे किसी ने भी अभी तक किसी भी तरह कोई भी सिम्टम सी कोई भी ऐसी शिकायत नहीं करी मैं इनसे बात करने का प्रयास करूँगा सर आपको भी वैक्षिन लग चुकी है यह जो बिमारी है अब इस ए पहले लगवाई उन्होंनों जो की help वर्कर ते और जो frontline वर्कर थे उनको भी लगनी है भी लेकिन कई वक्तिन के मन में भाय है उनकी लिए क्या आप संदेश जोना दिखिए माइनर भी नहीं है मेरे साथ बुजर्ग जो की 60 प्लस हैं जिनके लिए आज यह आप बियान चलाया गया में आपको बता दूँ कि कोरोना जैसे बिमारी है ऐसी उमर के लोगों में मोर्टाइटी लेड़ जादा बढ़ जाता है इसलिए इनके लिए वेक्षिन लग से हैं अगर अध्रवाइब और भजो खोповर कर आ सकते इससे पहले सीविल से हमें बता चुके हैं कि सरकारी के इदरों में सरकारी के इन्डरों में है शुल्ख है जभ कि वहां पर जोकी इन तीन नीजी के इदर अभी करनाल में बनाये गए लिए फिलाल आज ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आप के लिए लेकर आए हैं खास मौका वो भी हर्याना सरकार की affordable housing योजना के साथ जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे की free parking, EDC, IDC free, club charges free और maintenance free और कोई hidden charges भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर book करें